मास्टर कैडर दी त्यारी कार रहे सारे वद्यार्थियां दा स्वाकते है मेरे YouTube चैनल संयतिक जान्कारी ते अज़ दी इस वीडियो विच आपा अलोचना दियां परनालियां वारे विस्तार से पड़ांगे अलोचना दियां परनालियां ति हुन तक अलोचना दे खेतर विच जेडियां अलोचना दे आन विदियां परचालत रहेंगें, उन्ना दे विचो देखो पर मुख है, जडियां वारे आज़्जापां पढ़ांगे, जिवें सब तो पहला है गिया, असना अंतक अलोचना. पंजाबी साहितों इलावा जे असी सांस्कृत ना पच्छमी साहित उपर पिछल चाहत मारी है, पिछल चाहत जने इसी पिछे मुड़ के देखिए, सांस्कृत ना पच्छमी साहत दे बारे, तब पता लगदा है कि शुरू-शुरू दी अलोचना किसे असना आत नीमा जा आ दार्शन उपर ठीकी होई सी, इस अलोचना दी होन तो पहला कोई महत तपुन रचना होन वेच ओंदी है, जो पूर्वले ते पशलेरे सिर्जकानिक सौटी दा काम दिन दी है, तो उस रचना देदार ते कावदे आं दे निजम स्थाप्त किते जान दे है, ते ए निजम मे जिन्नू ही मन्ने जा सकते, जिन्नाने पहली वार इस ग्रांथ वेच काव रचना दे कावदे आं दी निजम वली त्यार किती है, इसे त्राही यूर्प वेच पार्तमुनी दे नाट्ट शाष्टर वांग अरस्तु दा कावशाष्टर है, जो उस दा आंतक अलोचना दी जो भीर है, ते इस्तोविना उर्दु वेच्च मुलाना हाली दी मुकदमाना दी पुच्तकवी, जहे कावश्टान तानों ही पेश कर दिये, अग्यागी साढ़े कोले निर नात्मक अलोचना, अगरे जी दे वेचे इसनू यूडिशियल कृटेसिसम की हाजान द adesso दा आंत अलोचन वेच अलोचक कभी निजमा तो इलावा कई वारी अपना निजिव चार भी पेश कर जन्द जो उस रचना प्रति निरनात्मक फैसला ही हम दा है ते इस प्रकार दा अलोचक एक जाज जाज प्रिख्यक दा काम भी कर दा है उप्रिख्यक जाज बनके काविता दे गु अलोचक अपनी राय देन तो बिना नहीं रह सकला ठीक है एक अलोचन ने कहिए क्योंके ओ इस दे समर्थक है निरनात्मक अलोचना ले जेह करना साहितनुस जोग अववाही ही मिल दी है पर लोड है कि अजही अलोचना करदे समय अलोचक सुहेर्द ते उदार्चित पावी मिल दी है वो सिर्फ साहिते केर्था नी व्याख्या ही करे अते नार्थी अलोचना दे ओ मानदां भी भाते जिनना दे सहारे काविता सुंदर पक्खानु दरसान दे दूज्जयन वे सुंदरता मानने वेच्छ सहा एक सिद्ध हो पर जहा कारना अलोचक नोइक दाइरे वि देना है जिन्हा मुझ्द्या में ची नीरस्ता इखलाग की ते सदा चाक कीमता जीव्यान लहीवी जई यह इलोचना करता दा है, ते मॉल्टन इस अलोचना दा जवरदस्त विरोध करता है ते आखधा है कि अलोचक नू निर्णा देन दा कोई हक नहीं, एक अल मॉल्टन ने कही सτε अग्यार साध्य को ड़्या खयातमक अलोचन जी तैस मर्धक मौल्टन है ठीक है जेड़े किये एसनलोचना ये तताप विरोध्धी है तो ये लोचना ने कीती है द्यां खयातमक किसे घंडे उपन नियम जा निजी रायर ओपत कारंदी बजाए अलोचक नूँ उस कृत विचो सिर्जनात्म अवस्तांत लबने चाहिए हैं अलोचक किसे कृत दी अंतरपावनानू समयजदा होया उस विचो सत्यम शिव सुंद्रम दी अंशलावदा है इस परकार ही ओ अलोचक दे नालनालिक सिर्जक जा रचना हारदा भी कम कार्वे होंदै ते इस विच किसे रचना बारे अलोचक दे निजी प्रतिकर्यामानू कोई महत्तव नहीं दित्ता जांदा सगों किर्थ दी वग्यानक व्याख्या ते वशलेशन नूही मुख रख्या जांद एंजी ही इस विच अलोचक दान्ता दी अधार्शां समाजद ते नातिक ओदेशां दे अधारूते आपने वल्लों किसी रचना बारे कोई निर्ना नहीं दिन्द सगों उस विचले गुणा रचनात्मक ते वचार गत ओदेशां दी वग्यानक व्याख्या ते वशलेशन ही इस अलोचक दा इकको एक आशा हुंद अग्यागी व्यक्ति गत अलोचना जही किसम दी अलोचना जडियो कावशाष्तर दे नाता किसे इस दात नाल ही बज्जी हुंदी है ते ना ही किसे चलांत विचारता रवल प्रतिवाद हुंदी है यह अलोचना कार्णवाले विद्वान वैक्ती दी अपनी ही पसंदे प्रस्तुत की ते विचार हुन दिया, जिस विच साहत अलोचना दी ग्रामर तक्रीवन नजर अंदाज ही हुन दिया, जनी ग्रामर वारे जाओं दे कोई रूल नहीं हुन दे वेच देखो, इस कारके यह अलोचना सिर्फ पावुक ही हो निब्ड़ दिये, त Ев रूप ए अलोचना सहित अलोचना दी खोट्टी वेच नहीं गिने जान दिये और तटे समी ही अदाज ही उद्वाओं दिये, तो जय जनी और समी आ ही के णी ले धार अंदाज हैं यहां इथक अलोचना बौधिक ता तो कोरी, सिद्धी, साल ते स्पार्ट भी हो जाया कर दिये, जिस करके साहत ते अलोचना जागते वेच इस दिम्हात ता गुनात्मक पक्खों काट ते गिनात्मक पक्खों जादा है, गुनात्मक जनी गोना जड़ी वेच काट ते गिनात्मक ज यह नी गेंती है जड़ि ओ एस अलोचना दी चाल है अग्गे आगी साधो ले मन वघ्जान का अलोचना इस किसम दी अलोचना जदो कोई विद्वान अलोच करदा है ता ओक काविता जा काविता दी स्रचना नालोग की ते वाद कवी दी मानसिक परवेर्ती जा रुजान नू मद्दे नजर राखके करदा है कवी दिवलो जड़ा मतलब मानसिक पर व्यत्ति है कवी दि ते ओधा जड़ा रोजा आन है जड़ियां गल्ला लेच उसनों वी सामने राखके करीजान दिया है मनोवग्यानिक अलोचना जड़ि कैंदा पाव ए है वी देखो मनोवग्यानिक अलोचना कारदे समय अलोचक जोड़ के विशावस्तु दी परमानिकतानों सिद्ध करदे ते निज्जी जिंदिगिनियां ओकटना मां हुंदियां जिन्नादा रचना कारदे मानते कोई प्रवाब होए जां उन्ना कारके ही माने वीच उथल पुथल हो रही हो ते कई विद्वान इस अलोचना नोव्य ख्यात्मक अलोचना भी कहन दे क्योंके विया ख्यात्मक अलोचना राही अलोचक इक रचना कारदी अंतरपावनानों समझदा होया अलोचना कारदा पर साड़ी जाचे जनि साड़ी समझदे वेच एग अल है फिदोहां अलोचना पर नालियां वेच कुझ अंतर जरूर है जिमें उपर दस्या जा चुक्या के अलोचक रचनाकार्दे रूप बेच हुन्दा होया नाल नाल रचनाकार्दी जीवन द्रीस्टी ते उस दी मांदी परवेट्टी दावी ख्याल रापदा इस अलोचना पाती देदा आरदे प्रसिद्ध मनो विशलेशन शाष्त्री अजिड़े जिमें फ्राइड, एडलर, ते यूग इन्ना ने कीकित देखो मनुखी मांदिया आत्रिप्ते शावानों सहे दा स्रोत दस्या इसलाई एन्ना विचारां दे सार्थक अलोचक एक एंद हन के सहितकार नों पूरन पान समझन लई, सहितकार दी मानसिकता तिस वा अद विशलेशन जुरूरी हैं ते दोश देखोग ए tego चने है एस सहितकार दी मानसिकता नल जुड़ी होन करके समाज दे स्मुच्य वरतारे नलो टूटके अन यथार तक सिट्टे करदी है ए अलोचना सहित अलोचना ना रहा के एक जीवनी पर्क अलोचना बनके रहा गई केड़ी अलोचना बनके रहा गई जीवनी पर्क ठीक है इस करके नो असी अलोचना नहीं कह सकते अग्यागी प्रवाब बार दी अलोचना इस अलोचना नो आतम निष्ट अलोचना भी कहा जान्द है दूज्ञ नामे रहे हैं आतम निष्ट अलोचना क्योंके इस रही अलोचक कोई रचना पाड़के इन्ना अंतरमुखी हो जान्द है यो रचन कार्तों कोई प्रवाव अपने मानते पुआ बैठता है इन्ना अंतर मुखी हो जाना किसे दी रचना पढ़ा है पिश विचुँम प्रतिकरम वजों माद भिच उप प्रवा वादता निरूपत प्रवाव ही ऑ अलोचना जेडी ओगो दिखो अलोचक दी व्यक्तिगत अन्पूती दी प्रतीक हुन दिये जो कवी दी कलात्मक श्यानितो प्रभावित होके किती हुन दिये इस अलोचना राही रचना दा अलोचना आत्मक वशलेशन नहीं किता जान्दा सगो रचना विचले जो प्रभाव अलोचक दे मन्ते पहय उनना दा प्रतिकर्म ही अभिज difत होंदा है। अग्लेंगे परगति वादीलोच न जह इसनल Two marks वाधियालोच nellी कैनने हैं इस लोच न प्रनाली न असी समाजवाधी थार्ख अंत्रगात ही विचार्दी रहे हैं इसा लोचनानू विख्षत कार्णवाला पर मुख्रू बेच कार्ल मार्ग्स है ठीके जिन्नानेस नू विख्षत किता इसकार के मार्ग्स वाद्धी वेनू केहा जांद कार्ल मार्ग्स है जिन्नानेस तार नानू विख्षत किता जो स्म स्माज्जिव वेस्तादा मूलदार आर्थिक्तानु मान देया, ते आर्थिक्ता ही है जिसने दुनिया वेच दो तड़े साधन हीन ते साधन शील बनाईया, ते आर्थिक्ताने, दो तड़े बनाईया न, दुनिया ने साधन हीन ते साधन शील, इस गल्नु मान देया कार्ल म ते इनना दो तड़ यां जा वर्ग विच बंडी दुनिया नू एक प्लेट फारंते ले ओंदे ले इमाक्स अजड़ा ओ श्रेनी रहत समाज देखोंना निकेहागा नू श्रेनी रहत समाज दा परस्तावराख देखों कारमाक्स इस अलोच न देखों तो इसकार के साहित श्रेनी सुगार्ष नू पैल दिन देखों इस किसम दा अलोच किसे भी रचनानू सर्भुत्तम कैणले रचना विचो किर्तिज मातनिया समस्यामा ते ओनना देको उल्लां भ देधवनदात्मक पॉतिक वादस्ना देउंसार की याई श्रिष्टि दा अदार्पदार्थ है जो पर वर्तन शील भी है ते जो स्रिष्टि वेचे पहला फीमजोरड होंगा है पदार्थ हते सत्ती आपसी दवन्द करके लिखी इसमदात्मक पॉतिक वाद्ध काई तो इ प्रिंसिपल संसिंग सेखों प्रफैसर किशन सिंग दी अलोजना इस पड़र दी अलोजना मननी गई इस अलोजना दोश देखो किया है इस दोश एक एक सोह स्वा ते कला पक्ष नू बिल्कुल नजर अंदाज करके वस्तुपदार थुपर बल दिखता जन्द है तो दूसरा इस वेक्तिकत प्रतीवादे चम्त कारी प्रवावने पैल देज़ां स्वुई के हिट्त ही पर्थे जन्द है स्नुई के हित्त देखो जी मैं अपर पहला पढ़े आदे मश्रेनी समाध है की रिथ श्रेनी वाला इसकार किस दीच गाल्ले किते गई ए पर इस दी जो बड़ी देन ए है के इस अलोचना ने साहित विच परवेश प्लाइन वादी रूचियां दा जोड़ा इस अलोचना दे समर्थक एक एंदे हन के ज्यान दी प्रवेश परवेश पर इस अंगा इक दुजना सवंद ना जोड़ा होगी एक आंक संकल्प दी साथेक्ता ताही ग्रैन होएगी जेकर उस दा रिष्टा काविता दे दूसरे अंगा दे नालवी होगी जमें डॉक्टर हर अपजन सिंग दे उनसार देखो स्रंचना वाद को इस दा आत नहीं एक एवल द्रिष्टी बिंदु है ज्यान प्राप्ति दा इस दी मूस्त आपना ए है के किसे वस्तु शेष नुक स्रंचना दे रूबेच विख्या जा सक्दा है ते स्रंचना एक स्मुच है जिस दे अं परनाली दा मुखलाव यह है कि कवी दे नेज नालों कावितादा नात्ता तोड़के अलोचक उस दी कावितादा मुलांकन करद इस परनाली वेच पाशा वग्यान मानव वग्यान ते गनित वग्यान आद्मियां कई वग्यान एक ट्रक्नीक कानू नजर गोच्रे रखे ज इस अलोचना दे शमर्थ काने पंजाबी साहित वेच एक जही अलोचना दी पेर्त पाई है जिस दा अदार बिल्कुल वग्यानक सी फिर वी इस अलोचना दे दोश मन्यां गया है कि समाज दे स्मुच्चे पाई चारे उपर अलोचना अत्मक टिपनी नहीं करती ते इस तो बाद देखो होर भी कई स्रचना विदियां होंद वेच आ चुक जिमें शैली वग्यान एक पाशा वग्यान एक चिन्न वग्यान आद कई समीख्या विदियां अजकल कार्ज शील हा ता एस ही देखो अलोचना पर नालियां अलागलग अलोचना देबारे में तो अनुदस्या विदियां किन्नी विदियां इस करके सारी विदियां नू तया नल देखो ते याद करो चैनल नू सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबाओ तांके हर वीडियो दे तो हर देखो सब तो पहलना कहूं सकते।